मरूती सुजुकी की ओर से एक शांदर खबर आ रही है दोस्तो मरूती सुजुकी अपने हैच बैक शांदर शिफ्ट का बिलकुली नया मॉडल तयार करने में लगी हुई है लोगों की बड़ती दिमांड को देखती हुई कार कम्पनिया नए नए तरह के मॉडल मार्किट में उतानने वाली है ये कार मार्किट में 2022 की शुरुवात तक लॉंच हो जाएगी कम्पनी के मुताबिक मरूती सुजुकी नेक्स जनरेशन की शिफ्ट के एस्वी कॉंसेप्ट मॉडल को पेश करने की योजना पर काम कर रही है मीडिया रूपोर्टर्स के अधार पर नए शिफ्ट पर आने वाली नए अधारित एस्वी कम्पनी ज़दी पेश करने वाली है जी हाँ दोस्तो मारूती सुजुकी एक शांदर एस्वी पर काम कर रही है जो कि मारूती सुजुकी शिफ्ट पर बेश्ट रहने वाली है इस गे गाड़ी 5 सीटर माइक्रो एस्वी परफॉर्मस बेश्ट कार होगी और इस गारी को शांदर shift platform को modified करके एक crossover look में बनाया जाएगा जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि आने वाली इस Suzuki की नई compact Suzuki shift compact ACV दिखने में कुछ ऐसी रहने वाली है गारी में आपको सामने की तरफ शांदर futuristic style के DRS और projector setup देखने को मिल जाएंगे जो कि Suzuki के शांदा chrome-plated logo के साथ आएंगे वाई rare में आपको LED tail lamps के एक strip देखने को मिलेगी जो कि शांदर गारी को एक premium और sporty look देपाने में मदद कर रही है वाई दोस्तो साइट से गारी को शांदर उस पोटी रुख देने के लिए company ने इसमें आपको 16-17 इंच के diamond cut chrome-plated alovis add-on करे है वाई दोस्तो गारी में आपको tin black shades और शांदा roof lines देखने को मिल जाएगी वाई दोस्तो गारी के interior में भी आपको futuristic interior देखने को मिलेगा जितना बहतर है इस गारी का exterior है उतना ही बहतर है इस गारी का interior भी बताया जा रहा है गारी में आपको जबदस premium quality का interior देखने को मिलेगा जो कि शांदार एक बड़ी 15-inch की driver display और infotainment system के साथ attach होके आने माला है पूरे dashboard पर आपको एक शांदा display देखने को मिलेगी जिसमें आपको कई सारे internet technology वाले features देखने को मिलेंगे जो कि आप अपने voice command के थूर पूरी गारी को control कर पाएंगे इसके अलब इस गाड़ी में आपको power steering भी sunroof और automatic AC के साथ climate control और air purifier जैसे काई सारे safety features और standard रूप से इस गाड़ी में आपको interior में रूट देखने को मिले जाएंगे वही बता दे इस गाड़ी की performance के बारे में तो आने वाली इस सुजूकी shift की शांदर ACV में आपको नेया mild hybrid 48 volt का शांदर 1.4 लीटर टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन दिया जाएगा इस गाड़ी में शांदर आपको 110 bhp की power और 130 अनम का talk generate करने वाला इंजन देखने को मिलेगा और अनुमान लगाया चारा है कि इस गाड़ी में आपको शांदर company fitted CNG kit और hybrid variant देखने को चलेगा जिसके चलते गाड़ी का mileage 25 से 30 km अराम से रह पाने में सक्षम होने वाला है भारतिय बजार में इस गाड़ी की launching दोस्तों नए साल 2022 के उन साल में होईगी और इस गाड़ी की कीमत 5 से 10 लाक रुपे के अंदर रहने की संभाव नए है तो दोस्तों अपनी रहा में comment section में लिखे जरूर बताईएगा आपको इस सुजुकी shift बर आने वाली एधारित SUV कैसी लेगी इस वीडियो के लाइक कीजेगा दोस्तों जितना हो सके वीडियो को हम आदमी तक share कीजेगा में अगली गाड़ी के साथ किसी नई वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद